तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel Scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए English सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज का ये वीडियो हमारा 50 डेज़ speaking English challenge का ट्वेंटी एट्थ वीडियो है, जहाँ हम 50 डेज़ 50 वीडियोस के थ्रू speaking English को और भी ज़्यादा आसान बनाने वाले हैं। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, हमारे sentences हैं, वो कहाँ चली गई, वेयर हैज़ she gone. अब किसकी बारी है, हुज टर्न इज़ नाउ। उन्हें पूछने का कोई फ़ायदा नहीं, it's no use asking him. आप इससे बच नहीं सकते, you can not escape from this. क्या कहा आपने, व्हाट डिड यू से। चाय गर्म कर दो, हीट अप द टी। क्या मैंने आपको सही समझा, did I get you right. चलो कुछ नया सीखते हैं, लेट्स लर्न समथिंग न्यू। आपने ऐसा क्यों कहा, why did you say that. मुझे दोष मत दो, डोंट ब्लेम मी। तुमने उसे क्या बताया, what did you tell him. क्या तुमने कुछ कहा, did you से समथिंग। अपना हेलमेट पहने रखो, कीप योर हेलमेट ऑन। दूसरों को परेशान मत करो, डोंट डिस्टर्ब अदर। तुम्हारा डरना जायज़ है, योर फियर इज़ जस्टिफाइड। यही तो मेरी खासियत है, this is only my speciality. चिढ़ाना बंद करो, स्टॉप टीजिंग। जिद मत करो, डोंट इंसिस्ट। मेरी कसम खाओ, स्वियर बाय मी। रट्टा मत मारो, डोंट मग अप। रोना धोना बंद करो, स्टॉप फसिंग। यह झूठा पानी है, दिस इज़ सिप वाटर। यह महंगा है, इट इज़ एक्सपेंसिव। बाद में पछताना मत, डोंट रिग्रेट लेटर। छुट्टे रख लो, कीप द चेंज। नल खुला है, टैप इज़ रनिंग। कुछ तो गड़बड़ है, समथिंग इज़ रॉन्ग। वह गर्म दिमाग का है, ही इज़ शॉर्ट टेम्पर्ड। सुनी सुनाई बात पर भरोसा मत करो, डोंट ट्रस्ट ऑन हियर से। और लास्ट है, कमरा खाली करो, वेकेट द रूम। तो दोस्तों, ये तो थे हमारे कुछ sentences तो ह-, जो हम हमारे daily use में, अ, डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो पहले वाला वीडियो भी देख सकते हैं। Till then keep learning, thank you.